हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी सर्च पॉइंट में। मैं मुकेश सिंह आप लोगों का स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में, जो है मध्यकालीन भारतीय इतिहास के क्रम का नेक्स्ट वीडियो। इससे पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा था कैसे भारत के क्षेत्र में इस्लामिक प्रवेश होते हैं और उसी क्रम में हमने मोहम्मद बिन कासिम के बारे में पिछली वीडियो में देखा था कि कैसे पहला मुस्लिम अरब आक्रमण मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में किया जाता है। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हैं। इसी क्रम में हम आगे देखते हैं कि किस प्रकार से अन्य आक्रमणकारी भारतीय सीमा को प्रभावित करते हैं और भारतीय सीमा क्षेत्र में लगातार आक्रमण करते हैं। और भारत पर पहला जो विदेशी आक्रमण हुआ है वो हुआ है अरबों के द्वारा। अरबों का जो आक्रमणकारी था, पहला मुस्लिम आक्रमणकारी, वो था मोहम्मद बिन कासिम, जो कि भारत में पहला आक्रमण करने वाला मुसलमान था। उसके बाद जो दूसरा आक्रमण हुआ भारत पर वो हुआ तुर्कों का आक्रमण। तुर्कों का आक्रमण, ठीक है, इसको पढ़ने से पहले हमें जो है गजनी वंश को जानना होगा। गजनी वंश, ठीक है, इस गजनी वंश को जानना होगा कि कहाँ से आया, क्या आया, ठीक है। तो गजनी वंश की अगर मैं बात करूं कि हम हमने देखा था कि कैसे जो है इस्लाम का विस्तार हमने होता है, ठीक है। हमने देखा था कि कैसे इस्लाम का विस्तार हो रहा था अरब क्षेत्र से लेकर ईरान की सीमा से बढ़कर अब जो इस्लाम का विस्तार हो जाता है वो अफगानिस्तान की सीमा तक हो जाता है। और इसी क्रम में नौवीं शताब्दी ईस्वी में आजम, अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान और ईरान की सीमा पर पड़ता है आजम। इसी आजम नामक स्थान पर जो है एक वंश की स्थापना होती है, समानिद वंश की। और इसी वंश का एक दास होता है जिसका नाम होता है अलप्तगीन, जिसका नाम होता है अल्पतगीन, अल्पतगीन। और इसी अल्प अल्पगीन ने गजनी, जो कि अफगानिस्तान में पड़ता है, उस गजनी को केंद्र बनाकर एक अलग साम्राज्य की स्थापना करता है और उसी साम्राज्य को हम गजनी वंश या यामिनी वंश के नाम से जानते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि गजनी वंश या यामिनी वंश की स्थापना किसने की थी, तो अलप्तगीन ने, ठीक है। आपसे एकमात्र क्वेश्चन होता है अलप्तगीन से कि गजनी वंश की स्थापना किसने की थी, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं पूछा जाता है अलप्तगीन से। इसके बाद जो गजनी वंश का शासक बनता है वो बनता है सुबुद्गीन, सुबुक्तगीन, सुबुक्तगीन, ठीक है। सुबुक्तगीन गजनी की गद्दी पर बैठता है 977 ईस्वी में और इसी के टाइम में जो है भारत पर पहला तुर्की आक्रमण होता है। आपसे पूछा जाएगा कि भारत पर पहला तुर्क आक्रमण जो है किसके द्वारा किया गया, तो वो किया गया था सुबुक्तगीन के द्वारा। और ये किया गया था पंजाब के विरुद्ध, ठीक है। पंजाब की सीमा पर जो है जयपाल के विरुद्ध किया जाता है। वहाँ का शासक जो जो होता है वो जयपाल होता है। तो आपसे पूछा जाएगा कि भारत पर पहला तुर्की आक्रमणकारी कौन था, सुबुक्तगीन। कई जगह जो है आप अगर पेपर दोगे तो आपको जो है कंफ्यूजन होगा, आप अधिकतर आंसर मोहम्मद गजनवी लगाओगे, लेकिन नहीं, इसका आंसर जो है सुबुक्तगीन है, ठीक है। तो ध्यानपूर्वक आंसर देना है। और किसके उस समय शासक कौन था पंजाब का, ठीक है, वो था जयपाल। अब हम बात करते हैं मोहम्मद गजनवी, ठीक है। तो सुबुक्तगीन जैस की मृत्यु के, सुबुक्तगीन के दो पुत्र हैं होते हैं, एक का नाम होता है इस्माइल, एक का नाम होता है गजनवी। जैसे ही सुबुद्दीन की मृत्यु हो जाती है उसके बाद इस्माइल जो होता है वो गजनी वंश की गद्दी पर बैठता है। लेकिन जो गजनवी होता है शासक बनने से पूर्व ये होता है खुरासान का शासक, खुरासान, खुरासान का राज्यपाल होता है। जैसे ही गजनवी को पता चलता है कि इसमें सुबुद्दीन की मृत्यु होगी और इस्माइल गद्दी पर बैठ गया है गजनी वंश की, और एक गजनी जो है एक योग्य शासक होता है, वो इस्माइल को बंदी बनाता है और गजनी वंश की गद्दी पर बैठ जाता है नौ सौ अट्ठानबे ईस्वी के आसपास। ठीक है, तो ये थी गजनी वंश की स्थापना कैसे हुई थी, क्या हुई थी, क्या क्वेश्चन कहाँ से उठेंगे। अब हम बात करते हैं मोहम्मद गजनवी। ठीक है, मोहम्मद गजनवी के बारे में मैंने यहाँ पर मेन मेन चीज़ें लिखी हुई हैं परीक्षा की दृष्टि से। ठीक है, तो आप लोगों को यही चीज़ें देखनी है, बार बार आपको याद हो जाएगी और फिर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो महमूद गजनवी का जो जन्म होता है वो नौ सौ इकहत्तर ईस्वी में होता है और गद्दी पर बैठता है नौ सौ अट्ठानबे ईस्वी में, और इसकी मृत्यु कब होती है दस सौ तीस ईस्वी में। आगे बताऊंगा मृत्यु कब होती है, क्या होती है। ठीक है, देखो मोहम्मद गजनवी आपको पता है कि एक तुर्की आक्रमणकारी था। आपसे पूछा जाएगा कि मोहम्मद गजनवी कौन था, एक तुर्की आक्रमणकारी था। और मोहम्मद गजनवी कहाँ का शासक था, तो वो था गजनी या यामिनी वंश का। आपसे पूछेगा कि मोहम्मद गजनवी किस वंश का शासक था, तो आप आंसर यामिनी वंश लगाइए, लेकिन कहाँ का शासक था पूछा जाएगा तो गजनी वंश का। ठीक है, और मोहम्मद गजनवी किसका पुत्र था, सुबुद्दीन का पुत्र था। और मोहम्मद गजनवी ने कौन सी उपाधि धारण की थी, सुल्तान की। विश्व में सबसे पहले सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला मुसलमान मोहम्मद गजनी ही था। ठीक है, विश्व में सबसे पहले सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला शासक जो था वो मोहम्मद गजनवी ही था। ठीक है, और इसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। मोहम्मद गजनवी ने जो है भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था, सत्रह बार आक्रमण किया था। और ये सब जानकारी मिलती है एक इतिहासकार हैं इलियट, लिख लेना इलियट। इलियट के अनुसार जो है मोहम्मद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। आपसे पूछा जाएगा कि, कि किस इतिहास के, के अनुसार, इतिहासकार के अनुसार गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, वो क्या था इलियट के अनुसार। और ठीक है, और एक वीर योद्धा है। ठीक है, और ये एक और ये मोहम्मद गजनवी, गजनवी मोहम्मद गजनवी गजनवी का शासक बनने से पूर्व कहाँ का शासक था, वो था खुरासान का। आपसे पूछा जाए, जाएगा कि मोहम्मद गजनवी गजनवी वंश का शासक बनने से पूर्व कहाँ का राज्यपाल था या कहाँ का शासक था, तो खुरासान का शासक था। ठीक है, जय देखिए मोहम्मद गजनवी गद्दी पर बैठता है, उसी दौरान जो बगदाद का एक खलीफा होता है जिसका नाम होता है अलकादिर बिल्ला, उस अलकादिर बिल्ला ने मोहम्मद गजनवी को उपाधियां प्रदान की थी जिसका नाम था यामिनी उद्दौला और यामिनी उल मिल्लाह। आपसे पूछा जाएगा कि यामिनी उद्दौला की उपाधि किसने धारण की थी, तो वो की थी मोहम्मद गजनवी ने। ठीक है, और किसने दी थी, खलीफा अल कादिर बिल्लाह ने। ठीक है, हम जैसे कि हमने देखा था कि खलीफा का जो पद था वो धार्मिक पद ना रहकर अब धीरे धीरे राजनीतिक पद बन गया था। कैसे राजनीतिक पद बन गया था, अब जो भी सुल्तान होता था वो खलीफा की परामर्श पर ही कार्य कर, करने लगे थे। ठीक है, अब हम कुछ गजनवी के आक्रमण देखने होंगे, ठीक है। महत्वपूर्ण आक्रमण यहाँ पर लिखे हैं, ज़्यादा मैंने लिखे नहीं है, ठीक है। और गजनवी का, गजनवी ने भारत पर पहला जो आक्रमण किया था वो क्या था, हज़ार ईस्वी में पेशावर सीमावर्ती पर क्षेत्र पर, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि गजनवी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था, तो हज़ार ईस्वी में, ठीक है, एनसीईआरटी पर आधारित है, ठीक है। तो भारत, गजनवी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था, हज़ार ईस्वी में। और गजनवी ने दूसरा आक्रमण जो किया था वो हज़ार, हज़ार एक हज़ार एक ईस्वी में। जो पहला आक्रमण किया था इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो धन लूटना था, एकमात्र धन को लूटता है और चला जाता है। और दूसरा जो आक्रमण किया था वो एक हज़ार एक ईस्वी में पंजाब के हिंदू शाही वंश जयपाल के विरुद्ध किया था। और इस युद्ध में जयपाल की हार होती है और जयपाल जो है शर्म के मारे आत्महत्या कर लेता है, जिस कारण कई इतिहासकार जो है इसे ईश्वर का शत्रु भी कहते हैं, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि ईश्वर का शत्रु किसे कहा जाता है, तो जयपाल को, ठीक है। किस राजा ने गजनवी के आक्रमण के पराजय के बाद किस राजा ने आत्महत्या कर ली थी, तो जयपाल ने, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। जयपाल ने जो है आत्महत्या कर लेती है, कर लेता है, ठीक है। एक अगला युद्ध है नागरकोट का युद्ध, ये एक हज़ार आठ ईस्वी में होता है और ये होता है हिंदू शाही वंश जो है अजय आनंदपाल के विरुद्ध, ठीक है, आनंदपाल के विरुद्ध। अगला महत्वपूर्ण आक्रमण सोमनाथ मंदिर का आक्रमण जो होता है दस सौ पच्चीस ईस्वी में, और वहाँ उस समय वहाँ का शासक होता है गुजरात, सोमनाथ जो मंदिर पड़ता है वो गुजरात में पड़ता है, ठीक है। उस समय जो है वहाँ का जो शासक होता है वो होता है भीम फर्स्ट, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण। अब ये नहीं पूछेगा कि मोहम्मद गजनवी ने सोमनाथ की लूट कब की थी, ये नहीं पूछेगा दस सौ पच्चीस ईस्वी में की थी। अब वो पूछेगा कि मोहम्मद गजनवी ने सोमनाथ, मोहम्मद गजनवी के सोमनाथ आक्रमण के दौरान वहाँ का शासक कौन था, पूछा जाएगा अब, ठीक है। तो वो था भीम फर्स्ट, ठीक है, भीम प्रथम, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सोमनाथ मंदिर के आक्रमण के दौरान जो है वहाँ का गुजरात का शासक कौन था, वो था भीम फर्स्ट, ठीक है। और सोमनाथ का लूट कब की थी गजनवी ने, दस सौ पच्चीस ईस्वी में, ठीक है। भारी मात्रा में ये लूटपाट करता है और चला जाता है, ठीक है। जो नागर नागरकोट का युद्ध किया था, इस युद्ध में इसने मूर्तियों को तोड़ने का काम शुरू कर दिया, जिस कारण जो है इसे मूर्ति भंजन के नाम से भी जाना जाता है गजनवी को। और गजनवी का जो अंतिम आक्रमण हुआ था वो हुआ था दस सौ सत्ताईस ईस्वी में, और ये जाटों के विरुद्ध हुआ था, ठीक है। गजनवी का जो अंतिम आक्रमण हुआ था कब हुआ था, दस सौ सत्ताईस में, किसके विरुद्ध, जाटों के विरुद्ध। और गजनवी के दरबार में कुछ लेखक हैं, उन लेखकों को बारे कौन कौन से थे ये आपने याद करने होंगे, ठीक है। अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी और फरूखी, ठीक है। आपसे पूछा जाए कि निम्न में से कौन सा गजनवी का दरबारी लेखक या कवि नहीं है, तो आपको याद करना होगा अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी और फारूकी जो है वो गजनवी के दरबार में लेखक या कवि के रूप में नियुक्त थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं अलबरूनी, महत्वपूर्ण है।
जो ये अलबरूनी है ये गजनवी के साथ ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी में भारत आया था। आपसे पूछा जाएगा कि गजनवी के साथ निम्न में से ग्यारहवीं शताब्दी में कौन सा इतिहासकार आया था, तो वो आया था ग्यारहवीं शताब्दी में अलबरूनी, ठीक है, अलबरूनी। और इसका पूरा नाम था अबू रहना रेहान मोहम्मद अल अहमद अल बरूनी, ठीक है। अलबरूनी का पूरा नाम है अबू रहमान रहन सॉरी अबू रेहान रेहान मोहम्मद अहमद अल बरूनी, ठीक है। और इसका जन्म हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, सॉरी नौ सौ तिहत्तर तिहत्तर ईस्वी में खीवा, जो कि प्राचीन ख्वारिज्म, जो अफगानिस्तान के आसपास ईरान का जो क्षेत्र है वो ख्वारिज्म नामक स्थान, वहाँ पर इसका जन्म हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अलबरूनी कहाँ का रहने वाला था, तो वो था खीवा, ख्वारिज्म का रहने वाला, ठीक है। इसका जन्म हुआ था नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में। और यह एक पढ़ा लिखा खगोल विज्ञान, भूगोल, तर्कशक्ति और गणित शास्त्र में का विद्वान था। और सबसे पहले जो है पुराणों का और भगवत गीता का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान जो है अलबरूनी ही था। आपसे पूछा जाएगा कि पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुस्लिम कौन था, वो था लेखक कौन था, वो था अलबरूनी, जिसने भगवत गीता, पुराण, विष्णु विष्णु पुराण का भी अध्ययन किया था। और इसने जो है इसकी अरबी भाषा में एक पुस्तक लिखी, एक रचना लिखी, जिसका नाम है तहकीक तहकीक ए हिंद, जिसे किताबुल हिंद के नाम से भी जाना जाता है। और यह जो है इस इसी किताब में जो है भारतीय सामाजिक संस्कृति के बारे में लिखा है इसने, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि जो तहकीकात ए हिंद है अलबरूनी की, उसमें भारत का वर्णन किया गया है, काहे का, राजनीतिक का, काहे का वगैरह पूछ देगा, तो उसमें भारत की सामाजिक और संस्कृति का वर्णन किया है अलबरूनी ने, ठीक है। ये था हमारा अलबरूनी, ठीक है। अलबरूनी से पूछा जाएगा कि अलबरूनी भारत में कौन सी सदी में आया था, तो ग्यारहवीं सदी में आया था। किसके साथ आया था? मोहम्मद गजनवी का। किसका दरबारी कवि था? गजनवी का, ठीक है। इसका पूरा नाम अबू रेहान मोहम्मद अहमद अलबरूनी। और इसका जन्म कहाँ हुआ था? खीवा में। कब हुआ था? और खगोल शास्त्री वगैरह धर्मशास्त्री था। और पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान कौन था? वो था अलबरूनी। और उसकी कौन सी कवि है, कौन सी रचना है इसकी? किताबुल हिंद या तहकीक तहकीक ए हिंद, दोनों एक ही हैं, ठीक है। दोनों किताबुल हिंद या तहकीक ए हिंद एक ही पुस्तक है। और ये किस भाषा में लिखी थी? अरबी भाषा में। आपसे पूछा जाएगा कि किताबुल हिंद अलबरूनी ने किस भाषा में लिखी थी, तो अरबी भाषा में दे देगा, अरबी फारसी कुछ भी दे देगा, तो अरबी भाषा में। अगला साथ अगला जो कवि है वो है फिरदौसी, ठीक है, जिसे पूर्व का होमर भी कहा जाता है, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि पूर्व का होमर किसे कहा जाता है, तो वो फिरदौसी का कहा जाता है। और इसकी रचना कौन थी? शाहनामा, ठीक है, जिसे अफगानिस्तान की महाभारत भी कहा जाता है। शाहनामा को अफगानिस्तान की महाभारत भी कहा जाता है। और और ये शाहनामा इसने लिखी है फारसी भाषा में। आपसे पूछा पूछा जाएगा कि फिरदौसी किसने अपनी रचना शाहनामा किस भाषा में लिखी है, अरबी, फारसी, तुर्की, तो आपको पता होना चाहिए फारसी भाषा में। जबकि अलबरूनी ने जो है अरबी भाषा में किताबुल हिंद लिखी है, ठीक है, जिसमें सामाजिक भारत की सामाजिक संस्कृति का के बारे में उसने लिखा हुआ है। या आपसे पूछेगा फिरदौसी निम्न में से किस किसका दरबारी कवि था, ठीक है, गजनवी का। अगला है उतवी। गजनवी उतबी ने जो है गजनवी को बुत्सिखन की उपाधि दी है। आपसे पूछेगा बुत्सिखन मतलब मूर्ति भंजक, मतलब मूर्तियों को तोड़ने वाले को कहा जाता है, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि गजनवी को बुत्सिखन की उपाधि किसने दी, तो वो दी है उतबी ने। और इसकी रचना कौन सी है, किताबुल यामिनी या तारीख यामिनी। आपसे पूछा जाएगा कि उतबी ने कौन सी रचना लिखी है, तो किताबुल यामिनी या तारीख यामिनी। आपसे डायरेक्ट पूछ लेगा कि किताबुल यामिनी के लेखक कौन थे, तो उतबी, फिरदौसी, अलबरूनी और कुछ भी दे सकता है, ठीक है। तो ये था हमारा कुछ लेखक या कवि अल गजनवी के। अगला है नोट, गजनवी के आक्रमण के समय ही भारत में सूफी मत का प्रवेश हुआ था, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण है कि किसके समय भारत में, किसके आक्रमण के समय भारत में सूफी मत का प्रवेश हुआ था, तो गजनवी के आक्रमण के समय। काफ़ी मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है कि गज किसके आक्रमण के समय भारत में सूफी मत का प्रवेश हुआ था, या डायरेक्ट पूछ लेगा भारत में सूफी मत का प्रवेश हुआ था निम्न में से गजनवी, गौरी, ठीक है, कुछ भी पूछ लेगा। तो ये था हमारा गजनवी। अब हम कुछ इनके महत्वपूर्ण जो गजनवी के अभियान हुए हैं उनको यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसको एक बार देख लेते हैं। कभी अगर आप यूके ट्रिपल एस डीपली पूछ लेता है तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है, नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर ये लिख लिया है, ठीक है। महत्वपूर्ण अभियान, जैसे कि हमने देखा गजनवी का जो पहला आक्रमण हुआ है भारत पर वो हज़ार एक हज़ार ईस्वी में हुआ है, ठीक है। पेशावर की सीमावर्ती क्षेत्रों में लूटपाट करता है, बस उसका मुख्य उद्देश्य रहता है। और दूसरा जो आक्रमण होता है वो होता है एक हज़ार एक ईस्वी में, और उस समय हिंदू शाही शासक था वो था जयपाल, उसको पराजित करता है, जिस कारण जो है शर्म के मारे जो जय जयपाल था वो आत्महत्या कर लेता है, ठीक है। पूछा जाएगा कि कौन आत्महत्या कर लेता है, तो जयपाल, और जिस कारण इसे ईश्वर का शत्रु कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन एक बार ये पूछा गया है किसी में कि निम्न में से किसे इतिहासकारों ने ईश्वर का शत्रु बताया है, तो वो है जयपाल को। या आपसे पूछेगा कि निम्न में से गजनवी के आक्रमण के पराजय के बाद किस शासक ने आत्महत्या कर ली थी, जयपाल ने। अगला है 1008 या 1009 के आसपास जो है जयपाल के पुत्र जो है अनंतपाल को पराजित किया था, ठीक है। जैसे कि हमने देखा था नागरकोट का युद्ध, ठीक है, 1008 ईस्वी या 1009, कहीं पर 9 भी मिलता है। अगला है 1014 ईस्वी में थानेश्वर पर आक्रमण किया था। आपसे पूछा जाए कि मोहम्मद गजनवी ने जो है थानेश्वर पर आक्रमण कब किया था, तो 1014 ईस्वी पर। अगला है 1018 ईस्वी में, ठीक है, सारे युद्ध जीता वो। 1018 ईस्वी में ईस्वी में कन्नौज के प्रतिहार शासक अजयपाल के को पराजित करता है, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि गजनवी ने कन्नौज पर कन्नौज के शासक प्रतिहार शासक अजयपाल को कब पराजित किया था, तो 1018 ईस्वी में। या डायरेक्ट पूछ लेगा कि गजनवी ने कन्नौज पर कब आक्रमण किया था और उस समय वहाँ का शासक कौन था, अजयपाल, ठीक है। और अगला है 1019, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है 1019 वाला इंपॉर्टेंट। देखो 1019 ईस्वी में जो है चंदेल शासक विद्याधर को पराजित नहीं कर पाता है, विरोध नहीं, विरोध किया था इसने, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि निम्न में से गजनवी ने गजनवी को गजनवी किसे पराजित नहीं कर पाता है, किसे पराजित नहीं कर पाया सका, गजनवी किसे पराजित नहीं कर सका, वो था विद्याधर, ठीक है। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा कि गजनवी ने निम्न में से किसे पराजित नहीं किया, ठीक है, या डायरेक्ट पूछ लेगा कि निम्न में से कौन चंदेल शासक मोहम्मद गजनवी से पराजित नहीं हुआ। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि एक हज़ार उन्नीस ईस्वी में जो है मोहम्मद गजनवी ने चंदेल पर आक्रमण किया और वहाँ का जो शासक था वो था विद्याधर, उसे वो पराजित नहीं कर सका, उसका विरोध किया, जिस कारण जो है हार जाता है। अगला है एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में गुजरात सोमनाथ मंदिर को लूटता है और वहाँ का चालुक्य शासक जो होता है वो भीम फर्स्ट होता है। ठीक है, आपसे पूछा जाएगा कि एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में जो है सोमनाथ मंदिर की लूट जो है किसने की थी, मोहम्मद गजनवी ने, और उस समय वहाँ का चालुक्य शासक कौन था, भीम फर्स्ट। ठीक है, अब शासक पूछेगा वो। इसका जो सत्रहवां और अंतिमवां अभियान होता है वो होता है एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में, और वो होता है जाटों के विरुद्ध। ठीक है, देखो क्या होता है, दस सौ पच्चीस ईस्वी में ही सोमनाथ मंदिर को लूटता है और भारी मात्रा में लूटपाट करके चला जाता है, और भीम जो होता है, भीम फर्स्ट, वो भाग जाता है। ठीक है, डर के मारे भाग जाता है, और ये काफ़ी मात्रा में घोड़े को लाद कर ले जाता है, सोना चांदी जो भी आभूषण वगैरह होते हैं। तो रास्ते में जाटों के द्वारा इसका विरोध किया जाता है, जाट इस पर हमला कर देते हैं और यह थोड़ी मात्रा में धन जो सोना चांदी है वो ले जाता है अपने वहाँ, और उसके बाद मन बनाता है कि अब ये जाटों के को हराएगा, और उसी के बाद जो है दस सौ सत्ताईस में जाटों के विरुद्ध ये अभियान करता है। ठीक है, अंतिम, और इसमें भी जाटों को वो पराजित कर देता है और जो है काफ़ी मात्रा में जाटों के द्वारा जो धन लूटा गया उसको वापस ले जाता है और गजनी चला जाता है। और उसके बाद जो है दस सौ तेईस, दस सौ तीस ईस्वी में इसकी वहाँ गजनी में मृत्यु हो जाती है। ठीक है, दस सौ तीस ईस्वी में ऐसा माना जाता है कि गजनी में जाकर इसने जो है इतना धन देखा, इतना सोना चांदी देखा कि सोना चांदी जिस कमरे में रखता था वहीं सोता था, और उन सोना चांदी को दिन भर देखता रहता था और बाहर ही नहीं निकलता था, जिस कारण ये पागल हो गया और इसकी दस सौ तीस ईस्वी में मृत्यु हो गई थी, ऐसा कई इतिहासकारों ने बताया है। ठीक है, तो अगला है गजनी वंश। यहाँ पर लिखा है मैंने गजनी वंश की स्थापना किसने की थी, अलप्तगीन ने, और गजनी वंश की स्थापना हुई थी नौ सौ बासठ ईस्वी में। ठीक है, ये था हमारा आज का वीडियो। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। ठीक है, और यदि आपको कोई सुझाव देना हो तो कमेंट बॉक्स पर दें, दे सकते हैं। इसी के साथ हम मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।